तो जार्खण में महा गटबंदन की सरकार के 6 महीने पूरे हो गए हेमन सोरेन सरकार हर मोर्चे पाड़टी हुई है कोरोना काल में सरकार ने सीमित साधनों में बहतरीन काम किया लोकडाउन के दुरान सबसे पहले जार्खण के मजदूरों के लिए ट्रेन भी दोड़ाई लेल अद्दाक में फसे प्रवासी मजदूरों को हवाई जहच से लाया गया वापस आए मजदूरों के लिए रोजगार, राशन जैसे कई महतपूर योजनाओं को अमली जामा पहनाने का काम भी किया जा रहा है यानि कि 6 महिने के सरकार में करीब 3 महिने साथ इक लौकडाउन ही रहा खाला कि BJP सरकार की छमाही पर सवाल उठा रही है तो सत्ता पक्ष उपलब्धियां भी गिना रही है पूरे हो चुके हैं पूर्टी विभाग बेहतरीन काम कर रहा है मुख्यमंत्री ने उदारता के साथ जनता को रहत देने का काम किया है और मैं इतना बताओं कि चक्र जहर से जार्खन सरकार की प्रशंसा हो रही है केवल राज में नहीं बाहर के राज के भी लोग जो तप्रस्त हैं जार्खन से बाहर भी हेमंत्र सरकार के काम की प्रशंसा हो रही है सरकार ने लॉकडाउन के दोरान प्रवासी मजदूरों को जहाद से लाने का काम किया मंत्री मिथलेश ठाकुर की दलील है कि हमारे सरकार की उपलब्धी जनता बताती है हमारे सीम की गिंती सबसे सफलतम सीम के रूप में हो रही है इस राज्य में जन सरोकार और जार्खंडी मानसिक्ता की सरकार बनी है और ये वैसे लोगों को नहीं पचेगी जो जार्खंड को सिर्फ सोने की चेडियां समझ कर लूटने का काम करते हैं सभी विभाग में काम हो रहा है और जनता सराहना कर रही है वहीं जेमें महासचिव का दावा है कि पाच साल के किसी छमाही की तुलना हमारे छमाही से कर लें हम भारी पढ़ेंगे सत्ता पक्ष के नेता अपनी सरकार के काम की वाहवाही कर रहे हैं तो बीजेपी तंज कस रही है बीजेपी का आरोप है कि इनकी एक ही उपलब्धी है इनके सरकार में कानून विवस्था की स्थिती बच से बत्तर हो गई पुलिस का एकबाल समाप्त हो गया अराजक तत्तो और अपराधियों का मनोबल बढ़ गया और यही इनकी उपलब्धी है कौन सा ऐसा काम किया है उसका भी उलेक करें छे मेहने की सरकार एक भी योजना एक भी किलो में एक किलो मीटर सडक बन पाई किया आज इसलिए हम कह सकते हैं कि यह सरकार अपने जिम्मवारी से न बचे इनकी उपलब्धी है और एक उपलब्धी अवश्य है कि कानून विवस्था की स्थिती इनकी सरकार में बद से बत्तर हो गई है कोरोना की वज़े से वाकई राज्जी में कई काम प्रभावित हुए लॉकडाउन ने आर्थिक रफ्तार पर ब्रेक लगा दिया जिसे अब दुबारा से रफ्तार देना सरकार की प्रार्थमिक्ता होगी चंदन जी मीडिया राची